और भगानु पसना का मतब है तूटने की विपसना करना भगानु पसना और इसी भग से इसी भंग से जो लोग तोड़ते हैं उनको भंगी बोलते हैं और जो महिलाय तोड़ती हैं उनको भंगर भगन बोलते हैं या भंगर बोलते हैं अजय के नाम के आगे भधवान बूद कहना उंचीथ है कि तठा गत्त कहना है सराहे हम को सर कांसेट को तरिये करिए गवा तर को यहां वैसे तो बहुत बार बाताया है यFFB मनाई है और इसको वार वार और हजार वार बताइंगे लाख वार बताएंगे और आप सब भी इसको सीख लो और इसको लाखो वार और करोड़ वार बताना पड़ेगा क्योंकि जिस सब्द को अर्वो वार कोई कान में डाल चुका है अर्वो वार बोला जाता है और ऐसा मोहावरा बना हुआ है कि हमारी जो माताय महने हैं वो माते कैं ये जो सब्द है अगर अरे भगवान दो सब्द पाली में मिलते हैं एक भग भया और अधा गया और पूरा गया भग व भग माने होता है तोटा हुआ और दूसरा सब्द है भगन, भगन माने है तूटना और भगघखण का मतलब है तूटा हुआ छण और भगाणू पसना का मतलब है तूटने की विपसना करना, भगाणू पसना और इसी भग से जो लोग तोड़ते हैं, उनको भंगी बोलते हैं और जो महिलाय तोड़ती हैं उनको भंकर भगन बोलते हैं या भंगन बोलते हैं यह पुराने सब्द है और बुद्ध ने अगर भंगानु पस्तना सिखाई है तो इसका मतब है कि वो किसी चीज को तोड़ रहे हैं भगन कर रहे हैं भगन कर रहे हैं और जो तोड़ता है किसी चीज को यानि भग करता है या भगन करता है उसके पीछे पाली में एक सब्द लगाते हैं वन्तू या महिला के लिए लगाते हैं वती या वंती इसलिए हमारी महिलाओं के नाम माया वंती सौंवंती सौंवती देवती ये मिलते हैं और जो हमारे लोग हैं जो वो काम करते हैं तो उनको कहते हैं बलवन्तू या जैसे कहा भगवन्तू तोड़ने वाला या करवन्तू करने वाला तो ये जो वन्तू सब्द लगता है ये मेल के लिए है और वती सब्द है वन्ती सब्द है वो फी मिल के लिए है यानि करने वाला तो पूरे बुद्ध से पहले तक कोई भी ऐसा वक्ती नहीं था पूरे भारत में जिसने अपने जीते जी अपने रागों को भग किया हो यानि कि जिनको तोड़ा हो या भगन किया हो कि या जो देश होते हैं सरीब अंदर मन के अंदर उनको तोड़ा हो या उनको भगन किया हो तोनों सब देख हैं या जो महमोर्टा है उसको बघण किया हो या तो पहला ऐसा व्यक्वति जीवित क्योंकि मरने के बाद तो कोई कर नहीं सकता ऐसा व्यक्टि उस्द्धत गौतम हुए जिन्नों ने अपने प्रियासों से अपने बल से अपनी तपस्या से अपनी महनस से अपनी लगन से अपने जीते जी अपने सारे राग तोड़ दिये यानि खतम कर दिये सारे दोईस जितने भी थे भगन कर दिये तोड़ दिये और सारी मोहमूरता तोड़ ऐसे व्यक्ति को वंतू बोलते हैं वंतू और जो तोड़ा है वो भग है या भगन थो उनको भग वंतू भी बोलते हैं भगवान जो सब्द है वो उसका विगड़ा हुआ रूप है जो भगवान बोलते हैं क्योंकि एक सब्द और भी चलता है जो बोलते हैं भाग हो गया और भगन हो गया यह दो सब्द हो गया भाग सब्द भी है भाग का है हिस्सा एक सेगेंड हाँ बोलिए ये भगवान सब्द आया कहां से बता तो रहें पाली में भासा कहां से बनती है आप भासा कहां से सीखते हो भासा कहां से सीखते हो किसी चीज को तोड़ने के लिए कोई नाम देरा पड़ेगा ना कोई तोड़ने वाला होगा तो उसका नाम तो रखा जाएगा पहले सही है कोई अगर पत्थर तोड़ने वाला है तो उसको सिला तोड़क बोलते हैं सिला तोड़ वंतु बोलते हैं यह णों का घोड़ा हेनलाता है ही उनकी भासां है यो आपका हाती चंगारता है जो से ढारता है तर possibly सीख पाए हम लोगों ने सीख ली है रशाम बनाने सीख ली आंडर अप रिए दुनिया की वासा है कि व्यक्ति न सब्ट बनाने सीके हैं और नैचृरल जो जिसको वाविल बोलते हैं स्वर बोलते हैं सरा बोलतें पाली के अंदर वो सभी जानवरों ने मनसुरू से जीप सिर्व गले से पैदा हुआ है ये रिभासाइं नेचृल और अकेले राइट और पूरी नहीं है इसके लावा पूरी दुनिया में क्योंकि जो जैन जो लोग थे जिनकों जिन जाता था उनको बोलते जिंद माने जीत लिया पर वह रागदेश को पूरी तरह से भगन नहीं कर पाए कुपेटिश लिए उनको भगनवन्तु नहीं बोला जाता है महावीर मतलब बहुत बड़े वीर है जिन्होंने जीत लिया अपने आपको पर राग देश मोव माया को जड़ से नहीं खतम कर पाए वो इसलिए महावी बोला जाता है पर भग्न वंतु अकेले वही है अच्छा जो भाग सब्द है भाग सब्द का मातला हिस्सा होता है क्या आपका खेत में कितना भाग है आपके घर की जाजात में कितना भाग है जायाद होती थी पुराने समय में महलाओं की भागेदारी पूरी होती थी उसके अंदर महिला पूरे घर की प्रॉपरटी में हथसेदार होती दी है और यہ आज भी चलता है चलन मेघाले के अंदर, मेघाले में जो छोटी सबसे घर की बहला होती है उसको पूरी जाजाद मेरे जाए तो उप्रेबल ये तो बड़ी सो भागवंती है, बहुद लेक्टि सो भाग ले मीत वाला जितवा वाले जीत वाला ऐसे ही जो भगन करने वाला था उसको भगवा बोला गया और वो जो कपड़ा पेंते थे उस कपड़े का नाम उनके नाम पे भगवा पड़ गया और वो कपड़े का रंग और जो नाम था वो सीधा-सीधा भगवा हो गया तो एक नया कलर क का नाम आ गया एक कलर का नाम आ गया रंग का नाम आ गया भगवा सारा वही से बुद्ध से आता है इसलिए उनको भगवाई बोलते हैं और यह जो बाद में भग्ण बगवान कर दिया है और बाद में इस भगवान को बिगारने की कोशिस भी की लोगों ने पर जब यह नहीं बिगड़ा तो इसको नोने अपने कबजे में लेके और जितने भी अपने जो उन्होंने कालपनी चीजे बनाई चूंकि भगवान बहुत ज्यादा फेमस हो गया तो उसमें उसको बिलकुल नगा दिया जाए नश्ट कर दिया जाए खतम कर दिया या उसमें कुछ मिक्स करके उसको टेड़ा मिला कर दिया जाए और या उसको अपना के अपना बोल दे जाए कि यह तो है ही हमारा इस तरह से कबजा होता है तो भगवान बुद्द को ही यहां बहुत सारे सब्सक्राइए जिनको गौद भगवान से समधित माना जाता है जैसे इस वर सब्सक्राइब है यह गौड़ और है यह गधाग गौटाइब हाग मारे भाग माने इससा होता है हिस्सा और भंग और भंग माने होता है तोड़ना विखंडित करना सिखा जाता है उसको भंगानु विपस्ना बोलते हैं को इस वर है इसी माने होता है वह लोग जो पूरे दिन करते हैं या नि करते हैं जिनको आज के समयाब बैज्ञानिक होते हो वह यह कोजविन करते हैं कुछ तो आयरुवेद का खोजविन करते हैं जैसे वह बैठे हुए है विपस्टा साधना में और उन्होंने मिर्च खाई मिर्च खाने के बाद वो देखते हैं किसका कैसा प्रभाब पड़ा तो कैसा प्रभाब पड़ा तो वह अपने उपर experiment करते रहते हैं हवा का कैसे experiment है मौसम कैसे करता है दही कैसे काम करती है रात को धही खाएंगे तो क्या होता है अगर दूश चार दिन नहीं सोएंगे तो सरीर पर क्या प्रभाब आता है वह सरीर का innovation करते रहते हैं कोई फूल प मस्तिस्टी तो वो भी इसी है और वर माने होता है स्रेश्ट जैसे आप केते हैं स्वैम बार या जो हम जो कहते हैं स्वैम का वर ढूंडो कौन है जो सबसे अच्छा है तो वर माने होता है जैसे हम यह कहते हैं तो इसके वर का मतलब है किवेग्यानिक उर सबसे कि पुनिया में अब उस समय कि साभका राज किह साभ से उन में साभका स्थिष्ड गुदु ही है वो धूदु को वित çıkar कोई नहीं भी नहीं कर पाया क्योंकि वो जो उन्हों ने बताया है वो सब लोग कीज़ को पतावों मैं है आप कोई साथ भी सब तकर उठा लोगे तो जैसे सब आता है पभू का उन्होंने प्रभू कर दिया तो पभू का मतलब होता है मालिक कोई किसी चीज़ का जो ऑनर होता है उसको कहते है पभू माने होता है जमीन और पैमाने होती है पूरी यानि पूरी जमीन तो पभू का मतलब होता है पूरी जमीन का स्वामी और इसको बाद में संस्कायइद करके प्रभू कर दिया तो नाम तो था जमीन के मालिका पुरगू को जोड़िया कहीं और से, आप पूरिक जड़ालो, सारे सब, अर्बी के, और अंग्रे जीए यहां से यूरोप से आए हैं उनके अठीन भारत में उर्दू थी और हिंदी तो खेर पाली ही है पाली को पाली में ही उर्दू अग्रेजी और यह फ्रेंच यह कुछ सब्द मिला के इसको जो बोला जाता है हम दसल पाली ही बोलते हैं 80% पाली है और इसमें 20% इसको यह नहीं होता है ना साइड वाला होता है ना नीचे ताइस्थेख हमारे यहां दो सब्द चलते थे और मैं कम चलता था हमारे हां घं को धर्म कर दिया हमारे वर्ण चलता था वे आधारे पूरा रे तो वर्ण होता था तो वर्ण को वर्ण कर दिया वर्ण माने रंग होता है वहां उन्हें रंग भेत पर वर्ण कर दिया तो यह सारे सब्द जो डबल डबल चलते हमारे हैं उनको आधिरे में बदल दिया कुछों को जैस में आ आ जाती है यह क्या है क्या नहीं है नहीं मैं लग लगा रहा लगा तो मुझे बहुत जी समझ में आ गया है तो हिंदी से भी ज्यादा सरल है क्योंकि हिंदी तो विस्ताफ है पर यह वह भूonna ौ और पर पाली में मिल जाते हैं उनके सब्द के आर्थ बड़े सरल है यह सब मिला के तोड़के मोड़के दिये हुए मैंने बहुत सारी वीडियो बनाई है चोटी चोटी जो सब्दों के ऊपर है और कुछ रहे अभी इसकाम में लगे इसलिए वीडियो रुग गई है वह सब बनी सादू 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 सर मेरे एक कोश्चन है सर हाँ पूछिए बहुत सर यह सर इन्होंने जो कोश्चन किया था उन्होंने यह का भगवान सब्द कहीं भी नहीं मिलता जो हमारे बुकें हैं जबकि हमने तो बगवान मिलेगा यह मिलेगा भगवान सब्सक्राइ le ROM उसको कौश MUNGK hellाइं और विबू जो आपकी भाथा में। यह चैंट मिलेगा करने मेेरा मेरा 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 यह कहना था था सर्म में यह कह रहा हूँ जैसे समयकाल परिस्थितियों के अनुसार जब सब्द बदल चुका है तो जिसको हम भगन या भवन भगन्तु कहते थे वही उसी का भगवान है उसी का मैं दूसरा एक चीज और भी है एक बात आप ध्यान रखें आरे जो जितने भी लोग जो पढ़ा रहे और सिखा रहे ना उनके पढ़ाने सिखाने में दिक्कत आ रही है अभी तक जितने भी लोग ने हमें सिखाने पढ़ाने आये ना वह हाड कोर हो गए हाड कोर का मतब है कि वो सीधे सीधे डिनाई करें मना कर देतें वह यह कहते हैं यह भगवान हमारा सब्द नहीं इसको भगवाँ यहां से ह और उससे क्या होता है कि क्योंकि तीन तरह से आप चीजों को समझ सकते हैं एक उसको पूरी तरह से अपना लें तो आपना लो या उसको मिक्स कर लो पर कुछ लोग जो उसको सीधे मनारए कर देते उससे क्या होता है कि हार्ट को लोग बहुत कम होते हैं किसी शमुधा में ना उसे काम खराब जाता होता है बंता कम है यह आपर देखो गे तो हमारे जितने विठ भी हमारी बुद्दकी ष्टैचू है उन लोगों क्या किया उनको कपड़ा ध़के चेरह ध़के उसंपे लालन लगा के पोच के आंखने बना बुरू के sto लिए उन्हों क्छिट को बोच को उन्होंने ठोड़ दी चूज रोद को ब्रॉपीया वट ले के आते हैं वह सब्सक्राइब करके निया में तो तीन तरह से उन्हों दूनिया में आपड़ को देखो कैसे کल्चर जाती है वेसी कल्चर आती है अब एसे लोग भी है जो घगवान बुद्धी कहेंगे कहेंगे तो आप क्या उनको घर से बाहर निकाल दोगे, कि हम तो भगवान को डिनाई करते हैं, अब इतने साय लोग भगवान बुद्ध बोलते हैं, और वो हमारे अपने लोग हैं, तो क्या घर से बाहर निकाल दें, और बहुत से लोग ऐसे हैं, जो समझदार हैं, जो समझ गये हैं, और यह सारे समढ हमारे जैसे जाघ संद है जहसे जैसे जैसे आप उसका करते जाएंगे जैसे जैसे आप समझते जाएंगे समझाते जाएंगे आपको कुछ और करने जोती ही पड़ेगी उसमें तोड़ने वाले भी मिक्स करने वाले भी साइड लोग जितने भी है वो सब आते चले गए मुझे बताया गया है वह बाधी के रूप में हैं कि मतलब जिसने राक को जीते लिया दोस वह भग मोहा वह आप भी बन सकते हैं सर यह काम अगर आज रात को आप करने तो सुवेसे हम आपको भगवान दासू करते हैं कि करो यह काम करना है तरह तो पदाया आपने सुना नहीं सुना यह उसका मैं तो ट्यार बेठे को यावे तो सही काम करके हम तो कहा कि भगवान ने कभी नहीं कहा कि आप में भग्वान तू कहो वो तो लोग उनको भनते कहते ते सारे बंते कहते ते पर बाद में उनके neighborhood वो बुद ecos के हैं और किसी के नहीं और सारे गुणपें मैंने इसको पहली पुड़ा दमाग खराब हो गया उतने सारे नाम नाम है कि याद करते करते भारी पर जाते हैं बहुत नाम है और यह सारे नाम बाद में लोगों ने इनको कप्जा कर लिया भगवान बुद्ष से पहले 27 बुद्धों का जिकर आता है तो अगर वह बगवन्तु नहीं हुए तो नहीं है आदमें अभी कहा ना कि बगवान बग हैं वो तो भगवन तो होते ही हैं देखो 27 बुद्धों की जो कहानी है फक्ता ऑम मिलती है वरी चोटी है कि Isa से कंड़ 450 नहीं है जो हमारे इसी वरों के लिखिय वे वियत थे वहाद मिक्स वह तो 27 के वारे में तो सिर्फ इतना ही कहता हूँ कि किताब में लखा हुआ है जिनको मानना जिसके वारे में कुछ नहीं नहीं है चालिस नहीं पचास नहीं है इसके वारे में मैं कभी मतलब अच्छे तरहीं किसे नहीं बता सकता क्योंकि पढ़े-पढ़ाई बात है उसको बताने कोई फायदा नहीं है तो मैं उसके नहीं कहुंगा जो किताब में आपने पढ़ाए वोई किताब में मैंने पढ़ा जोस्तों में पुसिनी कैस्टासा राइट सर ती सर बोटाच्छा सर झाओ झाओ साथ याओ आप सभी से यह निविदन है अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि ध्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को gift में भेजनी चाहिए या किसी भासा में convert करके आगे बढ़ानी चाहिए या print में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी part को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सभी copyright free हैं आप अपने Facebook पे अपने page पे अपने Twitter पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे भी चला सकते हैं, अपनी नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाजत लेने की या पर्मिसल लेने की बलकुल भी जडरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उनी की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पूजी आपकी है धन्यवाद संंगम सरनं गच्छामी संंगम सरनं गच्छामी दूंतियं पी बुद्धं सरनं गच्छामी दूतियं पी धम्मंग सनंगच्छामी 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 साथू, साथू, साथू